नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कर्क राशिफल मार्च अप्रैल मई 2022 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आएगा, जानते हैं विस्तार से। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। लेकिन उसके पहले एक और बात, कर्क राशि वालों, देखिए हमने अपना एक नया वेबसाइट लॉन्च किया है जिसका हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। प्लीज़ आप एक बार ज़रूर आइए, आपका बहुत स्वागत रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपके राशिफल की। सबसे पहले मार्च का महीना कर्क वालों के जीवन में क्या कुछ लाएगा बड़ा बदलाव, तो ग्रहों की चाल से शुरुआत करते हैं। मंगल के सप्तम भाव में और शनिदेव शुक्र के साथ होने से जो लोग जॉब करते हैं उनको विशेष कामयाबी मिलने वाली है। जो कारोबारी है उनको भी लाभ होगा। और पंचम भाव में केतु के उपस्थिति विद्यार्थियों को पढ़ाई से जोड़ेगा। घर परिवार के मामलों में भी वक्त बढ़िया है, क्योंकि दूसरे भाव में सूर्य बुध बृहस्पति का पूर्ण दृष्टि हो रहा है, तो घर में सुख का माहौल है। लेकिन प्रेम संबंध या दाम्पत्य जीवन में कहीं ना कहीं सूर्य यहाँ जलाएगा, तकरार मतभेद करवाएगा। सूर्य बृहस्पति के साथ अष्टम भाव में होने से गुप्त धन प्राप्ति के महायोग बनेंगे। देवगुरु बृहस्पति का सूर्य बुध के अष्टम भाव में होने से फायदा भी होगा। चलिए जानते हैं विस्तार से। पहले आपके करियर की बात करेंगे। तो कर्क वालों, करियर के मामलों में शुरुआत में दसम भाव के मालिक मंगल केंद्र भाव में यानी सप्तम भाव में शनि शुक्र के साथ है, तो इससे आपको फायदा जरूर मिलेगा। खासकर जो लोग जॉब करते हैं, जितना आप चाहते हैं उतना सफलता आपको मिल रहा है। आपके बॉस, आपके सीनियर आपसे खुश हैं। दफ्तर में आपका कद बढ़ेगा, नई जिम्मेदारियां मिलेगी। क्योंकि मंगल का अपने घर में पूर्ण दृष्टि है तो प्रमोशन होने की भी संभावना नजर आ रही है। नई नौकरी के प्रस्ताव भी मिल सकते हैं, तो कॉन्फिडेंस से भरे हुए रहेंगे। और कारोबार या व्यापार करने वालों के लिए भी सफलता का ये वक्त है। हालांकि महीने के उत्तरार्ध में परिस्थिति आपके लिए और भी अनुकूल होंगी। जो लोग जॉब करते हैं, कारोबारी हैं, उनके लिए भी प्रशंसा का वक्त है। तरक्की का मार्ग खुलेगा और कोई भी नया कदम उठाने से पहले जो भी आपके आसपास जानकार हैं उनसे आप संपर्क जरूर करें। धन की बात करते हैं तो धन भाव के स्वामी सूर्य के बृहस्पति के साथ अष्टम भाव में होने से गुप्त धन प्राप्ति का योग बन रहा है। आकस्मिक धन, गुप्त धन, गड़ा हुआ धन, यानी कहीं ऐसे जगह से धन जहां आपने सोचा ना था। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए वक्त बढ़िया है और दफ्तर में आपके काम की तारीफ होगी। वैसे तो बॉस की तरफ से आपको सम्मानित भी किया जाएगा और आपकी काबिलियत की वजह से नई जिम्मेदारियां मिलेंगी।
अब कारोबारी और व्यापारी जो लोग हैं उनके लिए भी बढ़िया वक्त लेकर आया है। उत्तरार्ध में सूर्य के नवम भाव में जाने से आर्थिक लाभ होगा और जो लोग विदेशी व्यापार से जुड़े हैं उनको भी कामयाबी मिलेगी और विदेशी व्यापार में भी विस्तार हो रहा है। तो व्यापारियों को कमाई के लिए नए स्रोत मिलेंगे। हालांकि कारोबार से जुड़े फैसले लेने में जल्दबाजी तो बिल्कुल भी ना करें और किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह जरूर ले लीजिएगा। स्वास्थ्य की बात करते हैं तो छठे भाव के स्वामी बृहस्पति के साथ सूर्य और बुध के अष्टम भाव में रहने से फायदा भी है। अगर लंबे वक्त से आप किसी बीमारी से परेशान हैं तो इससे भी मुक्ति मिलेगी और गुप्त रोग से छुटकारा भी मिलेगा। हालांकि थोड़ा सा खान पान का ध्यान रखिएगा और जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। सप्तम भाव में शुक्र मंगल के साथ शनि के होने से जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत मुश्किलें हैं। हालांकि महीने के उत्तरार्ध में जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा परिस्थितियां बदलेगी, धीरे धीरे स्वास्थ्य में सुधार होने लगेगा। लेकिन अगर हम रिश्तों की बात करें तो कर्क वालों प्रेम जीवन में थोड़ी चुनौतियां हैं, क्योंकि पंचम भाव में विशाखा नक्षत्र के केतु प्रेम संबंधी मामलों में परेशानी देंगे और लव के साथ छोटी मोटी नोकझोंक भी दिखती है। अब यहाँ पर आपको ये कहा जाता है कि वाणी पर कंट्रोल रखें और अपनी साथी के बात को सुने, समझें, बेवजह अपनी बातें उन पर मत थोपें। हालांकि प्रेम भाव में मंगल पांचवें भाव में शनि के साथ तो आपको राहत की बात हो, लेकिन अविवाहित हैं तो शुरुआत बढ़िया है। शुक्र के साथ यहाँ पर देखिए परिस्थितियाँ आपके अनुकूल है और लव लाइफ पर भरोसा भी जताएंगे। हालांकि प्रेम विवाह होने के महीने के उत्तरार्ध में छोटा सा योग भी बन रहा है। दाम्पत्य जीवन भी उत्तरार्ध में बढ़िया रहेगा, विश्वास बढ़ा रहेगा। पारिवारिक जीवन से बात करें तो यह अच्छा वक्त है, क्योंकि दूसरे भाव पर सूर्य, बुध और बृहस्पति के पूर्ण दृष्टिपात होने से घर परिवार में सुखमय माहौल है। पारिवारिक जीवन के संबंध पहले से मजबूत होंगे और फायदेमंद भी है अपनों से बड़ों की सलाह लेकर कोई काम करना। हालांकि एक दूसरे के यहाँ आप जैसे कि घर परिवार में आसपास में शुभ और मांगलिक कार्यक्रम होंगे, जहाँ तमाम शिकायतें भी आपकी दूर होगी। बस आपको अपनी वाणी पर थोड़ा काम करना होगा। घर के सदस्यों में प्रेम बढ़ेगा। पारिवारिक मुद्दे पर दुविधा की स्थिति है तो आप सही निर्णय नहीं ले पाएंगे और बृहस्पति की पूर्ण दृष्टि होने से धार्मिक कार्यक्रम आयोजन होगा और परिवार में मिलजुल कर नए कार्य करेंगे। तो ये थी आपके लिए मार्च 2022 क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आया। लेकिन मार्च के महीने में क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। देखिए, सबसे पहली बात, माँ दुर्गा को दो लौंग नियमित रूप से अर्पित करें और हनुमान चालीसा पढ़कर ही दिन की शुरुआत करें। संभव हो तो हर सोमवार शिव जी को एक लोटा जल अर्पित कर दिया करें, इससे भी आपको राहत मिलेगी। आइए जानते हैं अब अप्रैल का महीना क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आया है आपके जीवन में? देखिए, अप्रैल के महीने में हम शुरुआत करेंगे आपके करियर से। तो अगर आप प्राइवेट जॉब करते हैं तो जॉब में परिवर्तन होगा। पुरानी कंपनी को छोड़कर आप नई कंपनी में जा सकते हैं। अगर आप किसी बड़ी कंपनी में हैं तो आपका कुछ वहाँ पर बदलाव हो सकता है या अधिकारी को किसी काम से बाहर भी जाना पड़ सकता है, सरकारी अधिकारी को। लेकिन जो व्यापारी हैं, नए समझौते होंगे जो आपको सफलता देगा। लेकिन अपने, आपने जो ज़मीन से संबंधित किसी काम में पैसा निवेश कर रखा है, वहाँ से भी लाभ होगा। अगर हम शिक्षा करियर की बात करें तो थोड़ा संभल के रहना है, क्योंकि जो विद्यार्थी कॉलेज में पढ़ रहे हैं अपने काम में मन तो लगाएंगे, लेकिन उनके अनुसार परिणाम उतने नहीं मिलेंगे। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो पॉजिटिव है, क्योंकि भविष्य की योजनाएं बना रहे हैं और जो प्रेम संबंध में थोड़ा उथल पुथल है। तीसरे के द्वारा कहीं आपके रिश्तों में गलतफहमी करने की कोशिश ना करें, इसका आपको ध्यान रखना है। अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं तो जीवन साथी कुछ बातों से निराश हो सकता है, धैर्य से काम लें। शादी के लोग प्रतीक्षा कर रहे हैं, उनके लिए विवाह तय होने के योग हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, ऊर्जा है, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा और तमाम बीमारी से आपको राहत मिलेगी। लेकिन हाँ, थोड़ी बहुत मानसिक तनाव महीने के अंत में है तो थोड़ा सा योगा वगैरह करें ताकि आप तनाव से बाहर निकल पाएँ। जानते हैं कर्क वालों के लिए मई का महीना क्या कुछ परिवर्तन लाया है आपके जीवन में। तो कर्क वालों, देखिए मई के महीने में बहुत सारे महापरिवर्तन हैं। तो ऐसे में क्या होगा, ये मई का महीना आपके जीवन में थोड़ी सी, जैसे कि जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया है। अगर आप कोई प्रतियोगिता।